यूपी के चुनाव में बुल्डोजर ने कमाल कर दिखाया योगी सरकार के बुल्डोजर ने वो कमाल कर दिखाया जिसका अंदेशा सायद ही राजनितिक पंडितों को था दस मार्च को जिस प्रकार का चुनाव प्रणाम सामने आया है उसकी अपेक्षा किसी को नहीं थी यूपी सरकार कमबैक करेगी या नहीं इसको लेकर लोगों में संसय बरकरार था लेकिन यूपी में बीजेपी का बुल्डोजर ऐसा चला कि बिरोधियों के तमाम दावों की हवा निकाल हालाकि यूपी में बीजेपी को पुर्ण बहुमत मिल जरूर गया है लेकिन पिछले चुनाव से कम सीटे आई है जैसे जैसे रुजहान बीजेपी के पक्ष में आने लगे कार्ज करताओं का जोस हाई होता चला गया यूपी से लेकर बिहार तक सणकों पर बुल्डोजर ही बुल्डोजर दिखने लगा क्या पुरुष क्या महिला कर्च करता सभी बुल्डोजर पचड़ कर बीजेपी की गुनगान करने लगे दरसल यूपी में कहा जाता है कि योगी सरकार ने दबंगो की संपती पर खुब बुल्डोजर चलाने का काम किया जिससे वहां की जनता इतनी खुस हो गई कि 2022 के बिधान सभा चुनाओं में दिल खोल कर योगी सरकार को भोट कर दिया बुल्डोजर के करनामा देख और सुनकर बिहार सरकार ने भी अब बुल्डोजर चलाने का निरने लिया है अब बिहार में भी यूपी के तर्च पर बुल्डोजर चलाया जाएगा इसके लिए दिन, तारीक और महीना भी तै कर लिया गया है सरकार ने वो तारीक का भी अलान कर दिया है जिस दिन से बिहार में बुल्डोजर चलने वाला है इसलिए सावधान हो जाईए ऐसे लोग जिन्होंने कुछ भी ऐसा वैसा किया है जो सरकार की नजरों में अवैद है दरसल अपनी जमीन को अतिक्रमन से मुक्त कराने के लिए राजसरकार बुल्डोजर चलाने जा रही है यहाँ अभियान एक अप्रेल से चलेगा राजस्यों भुमि सुधार मंत्री राम सुरत राय ने शुक्रबार को बिधान सावा में इसकी घुष्टना कर दो वे अपने विभाग के बजट पर हुई चर्चा का जवाब दे रहे थे मंत्री ने कहा कि सरकार जमीन से जुड़े विभादों को प्रात्मिक्ता के अस्तर पर निप्टा रही है ओनलाइन से जुड़ी सेवाओं को ओनलाइन किया गया है इसके सार्थक नतीजे भी आ रहे हैं इतना ही नहीं सरकारी जमीन को अतिक्रमन मुक्त कराने के लिए बुल्डोजर पर होने वाले खर्च के मद में जीलो को 10-10 लाक रुपे की रासी दी जा रही है सदन में ध्वनी मत से विभाग का बजट पारित कर दिया गया है यह 1332 कड़ रुपे से अधिक का है सदन में मंतरी राम सुरत राय ने कहा कि अभियान के तहत गैर मजरुआ आम और खास, खास महाल, कैसरे हिंद और विभिन सरकारी भी भागों की जमीन को अवैद कबजे से मुक्त कराये जाएगा पटना हाई कोट के आदेश पर जल निकायों को भी अतिक्रमन मुक्त कराये जा रहा है उन्होंने कहा कि सुस्त और भरस्ट सेवकों के खिलाफ अनुसासनिक करवाई भी हो रही है इस साल एक अप्रेल से अपने आप ऑनलाइन दाकिल खारिज की परकिरिया सुरू कर दी अगर बुल्डोजर उन तमाम सरकारी जमीनों पर चल जाए तो कई तरह की समस्या से अपने आप निचात मिल सकता है सण के चोड़ी हो जाएगी कहीं पर पार्क का निर्मान हो जाएगा तो कहीं पर सरकारी जमीन का दूसरा उप्योग हो पाएगा जो आज अतिक्रमन के कार नहीं हो पा रहा है लाइफ सिटीज की रिपोर्ट अगर इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें यूटूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें आप ट्वीटर से भी जूड सकते हैं धन्यवाद